You can not control every situation and it outcomes, but you can control how you deal with it. देखो, अंग्रेजी तो हमको भी नहीं आती, लेकिन इसका मतलब आता है कि आप जिंदगी में हो रही, गुजर रही, निकल रही हर एक परिस्थिति को नहीं रोक सकते हैं, लेकिन उन परिस्थितियों में अपने आप को कैसे सरवाइव करना है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मान लीजिए बारिश हो रही, बड़े जोरों की गमक के बारिश हो रही, अब आपको कॉलेज जाना है, एग्जाम है, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कॉलेज जाओगे, एग्जाम छोड़ोगे या जाओगे, भीगोगे, भीग के जाओगे, छतरी पे जाओगे, कैसे जाओगे, लेकिन तुम बारिश नहीं बंद करा सकते हो। समझ रहे हो ना? ये परफेक्ट एग्जाम्पल है। अच्छा, बहुत सारी परिस्थितियां जिंदगी में चलती हैं, स्थितियां चलती हैं, बहुत कुछ लॉस हो जाता है इंसान का, बहुत कुछ दुख होता है, लेकिन फिर भी उसे चलना पड़ता है क्योंकि वो हर चीज़ को नहीं संभाल सकता। उनमें वो कैसे मैनेज करेगा उसके ऊपर डिपेंड करता है। ये हुई ज्ञान की बात जो बहुत जरूरी थी। आइए टॉपिक पे चलते हैं। गुड मॉर्निंग सभी को। थर्ड क्लास है आज आपका। आपको मैंने प्रॉमिस किया है कि पूरा फ्री पढ़ाएंगे और डेली एक वीडियो मिलेगा सुबह पाँच बजे। जो बच्चे प्रत्येक सेशन को लाइक शेयर करेंगे उनको जरूर मिलेगा, और जो नहीं करेंगे वो अपने मन की मर्जी। आज का टॉपिक है गुणा, मल्टीपल। जब किसी संख्या या अंक को उसी संख्या या अंक में एक या एक से अधिक बार जोड़ा जाता है तो इसी क्रिया को गुणा कहते हैं। ये पुराना वर्जन है जोड़ने वाला, गुणा वाला मॉडर्न जमाने का है, ऐसे समझ लो, अपडेटेड वर्जन है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अगर मैंने तीन को देखो भैया यहाँ पे जोड़ा कितनी बार, एक दो तीन चार, अगर मैं तीन को चार बार जोड़ूं तो बारह हो रहा है। अब चूंकि तीन को मैंने चार बार जोड़ा था इसलिए मैंने पहले तीन लिख दिया, फिर जोड़ा कितना बार था, चार बार, चार से गुणा किया बारह आया। ये जोड़ने की प्रक्रिया ही अगले जन्म में गुणा बन गई है, समझ गए ना। चलो आगे, जैसा कि मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि भाई देखो मैं पढ़ाऊंगा आपको तो एकदम टॉपिक बाय टॉपिक सिस्टम से अच्छे से सब कुछ, मतलब कुछ भी ना छूटे, है ना। तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखाऊंगा कि इसमें किस टाइप के, कितने टाइप के क्वेश्चन होंगे, जरा प्यार से देखना। पहले हम एक अंक का एक अंक में गुणा करना सिखाएंगे, क्योंकि हमारी कोशिश है उनको सिखाना जिनको गणित में कुछ नहीं आता है, जो हो चुके हैं बत्तीस साल के, अट्ठाईस साल के, कहीं जाके छोटी क्लास में बैठ के नहीं पढ़ सकते, उनकी बड़ी शर्म आती, लाज आती है, क्योंकि वो बच्चे नहीं, बच्चे वाले हो चुके हैं, उनको सिखाते हैं। तो एकदम स्टार्टिंग से दो अंक को एक अंक से गुणा, दो अंक को दो अंक से, थ्री को थ्री से, टू से, ऐसे ऐसे पढ़ लो आप, जो जो लिखा है, ज़्यादा पढ़ने में टाइम लगेगा। चलिए तो सबसे पहले पॉइंट पे आ जाते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, टाइम बहुत कम है, दस मिनट में हमें ख़त्म भी करना है। तो एक दो तीन, कितना बार जोड़ा गया है, तीन बार। किसको जोड़ा गया, सात को, तो इसलिए इक्कीस हो गया, ठीक। अब यही प्रक्रिया गुणा बन जाती है, उधर साइड में जाके देखो, सात को कितनी बार जोड़ा था, तीन बार, तो सात को तीन से गुणा किया इक्कीस। इधर देखो नौ को कितनी बार जोड़ा है, तीन बार, तो नौ त्रिक सत्ताईस, हाँ सत्ताईस हो जाएगा जोड़ोगे तो, और नौ को तीन में गुणा किया सत्ताईस। वैसे नीचे भी देख लो, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। ये तो हो गया टाइप, कितने टाइप के सवाल होंगे आज, उधर वाला पूरा हो जाएगा, इधर वाला नहीं होगा, अगली क्लास में होगा। टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिएगा अगर आप डेली क्लास का लिंक चाहते हैं तो। हाँ सीरियस लीजिएगा, हल्के में नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ना उम्र की सीमा हो ना जन्मों का हो बंधन। और गणित सीखने के लिए यहाँ पर हम ये कंडीशन लगा चुके हैं कि इसमें कोई उम्र की सीमा नहीं है, सीखने की कोई उम्र नहीं होती। चलो इस सीरीज में हंड्रेड वीडियो मिलेगा बाबू भैया, कितने? सौ वीडियो मिलेंगे पूरे पूरे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो दिखा रहा हूँ, बस आधा मिनट में खत्म हो रहा है। स्लाइड बहुत जरूरी है, अगर आपको ज़्यादा दुख हो रहा है तो आगे स्किप कर लो थोड़ा सा। ये जो नए बच्चे हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है, इनको वीडियो को रोक रोक करके एक एक स्लाइड पढ़ लीजिएगा, बहुत काम का चीज़ है, क्योंकि इसमें पाँच हज़ार रुपये का सरप्राइज मिलने वाला है। और वो डिपेंड करता है कि आप डेली क्लास का आंसर देते हैं, जो आंसर यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे स्पेशली। चलो आ जाओ भैया, वन वन डिजिट पे आ जाएं। तो सात का पाँच में गुणा किया तो पैंतीस, क्लियर। उसी तरीके से सात का पाँच में गुणा किया पैंतीस, एक एक डिजिट का है। देखो टेबल आपको आता होगा, टेबल ट्रिक नहीं बताया क्या? अभी बता देता हूं या अगली क्लास में बता दूंगा, या आप कमेंट करना मैं टेबल ट्रिक दे दूंगा, ठीक है, ये अच्छा रहेगा। ये तीन सत्ते इक्कीस, देखो नौ तक टेबल तो सबको याद करना पड़ेगा, दस तक, नौ तक याद करना पड़ेगा, बाकी आगे मैं ट्रिक बता दूंगा। और याद करना बहुत मुश्किल नहीं है, मैं बताऊं कैसे करना है। रात को जो सोने जाना ना, तो सोने के पहले एक बार अच्छे से प्यार से सरसरी निगाह से देख लेना, व्हाट्सअप व्हाट्सअप दूर रख देना, बाबू बाबू को दूर रख देना, बिस्तर पर लेके ना जाना, मतलब वहाँ सोना सुकून से, समझ रहे हो, मतलब मोबाइल ना लेके जाना, ठीक है। और कॉपी पेज में लिख के ले जाना और वहाँ पे एक बार देख लेना, फिर सो जाना। और सुबह जैसे उठना एक बार फिर देख लेना, बस रटना नहीं बैठ के। अगर दो दो टेबल एक एक दिन में देखोगे, जैसे पाँच का छः का देख लिया एक दिन, सात का आठ का एक दिन देख लिया, ऐसे याद हो जाएगा, रटना नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया, ये नौ चौक छत्तीस, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, ऐसे इसको भी कर लेना, है ना। चलो देखो रिकॉर्डिंग में यही मजा रहता है ना, बिल्कुल टेंशन फ्री होकर पढ़ाया जाता है। बाकी लाइव में बड़ा चिक चिक रहता है, बहुत कुछ देखना पड़ता है। ये आपका यक्ष प्रश्न इनाम वाला, भारत में पूर्वी देशांतर रेखा को मानक समय रेखा माना गया है, सबको पता है। ये रेखा भारत के किस शहर से होकर गुजरती है? ऑप्शन आपके सामने है, देख लो, पढ़ लो और बता दो। एक बहुत इंपॉर्टेंट खास विचार है ये, जो लोग कहेंगे कि हमें तो चुनाव से कोनो मतलब नहीं, राजनीति से कोनो मतलब नहीं, हम तो पढ़ने वाले हैं, जिंदगी भर पढ़ो, कभी ना वैकेंसी आएगी, कभी ना नौकरी मिलेगी, क्या करोगे पढ़ के? सब कुछ राजनीति से होता है, देश में रह रहे हो, तुम्हारी सांसें भी राजनीति पर डिपेंड करती हैं। कल को अगर पैसा लग गया ना सांस लेने के भी तुम्हें पैसा देने पड़ेंगे। तो ये मत सोचो कि हम इस देश में रहते हैं, हमें राजनीति से कोई मतलब नहीं है। हम किसी को नहीं कहते अच्छा बुरा, लेकिन आप वोट जरूर दें आने वाले इलेक्शन में। और ये आप इसमें से चुन के मुझे कमेंट में बताएं कि आपको क्या चाहिए, मंदिर मस्जिद चाहिए, हिंदू राष्ट्र चाहिए, अच्छा धार्मिक सिस्टम चलना चाहिए, या फिर आपको रोजगार चाहिए, खाने को रोटी चाहिए और शिक्षा चाहिए, क्या चाहिए? आपके आने वाले बच्चों को आप क्या बनाना चाहते हैं? मंदिर में पुजारी बनाएंगे या मस्जिद में जो मौलवी होते हैं वो बनाएंगे, या आने वाले अपने बच्चों को कुछ आप बेहतर जिंदगी देंगे, क्या करेंगे बताइए, ये जरूर बताना। चलो आगे बढ़ते हैं, बहुत आसान है, तो सभी कर लेंगे। आइए एक एक पॉइंट पे बढ़ते हैं। ये बिना हासिल वाला है कॉलम मेथड, ठीक है, ये रो मेथड है। चलो टू फोर जा एट, यानी दो चौक आठ, दो तिहाई छः, ठीक है, चार दूना आठ और चार नवाई छत्तीस। सभी को पता है, कोई डाउट ना इसमें, जानते हो ना भाई, चार का दो बार गुणा करना है, चार का पहाड़ा दो बार, चार दूना आठ और चार का पहाड़ा नौ बार तो छत्तीस, कोई हासिल नहीं आ रहा है। इधरे में कैसे करते हैं साथी मेरे, देखो इधरे में ऐसे करते हैं, वही सवाल है। ऐसे दो का चार में दो चौक आठ, फिर दो का तीन में दो तिहाई छः, बस ऐसे लिख देते हैं, ठीक है। एक इधर भी कर लेते हैं, तीन का तीन में थ्री थ्री जा नाइन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। है एक ही चीज, बस अलग अलग तरीके से किया गया है, जो बचा है उसको खुद से करके बताना कमेंट में। देखो गणित सीखना है ना, सिस्टम से पढ़ना होता है, कुछ छोड़ना नहीं है इसमें। ये मत सोचो बड़ा आसान आसान है, बस देखो देखो किसी ब्याह में बाराती जाते हो ना तो पूरा रात बैठे रहते हो, तुमको सबको पता है कि वही वही प्रक्रिया होगी जो फलाने चाचा कैम हुई थी, फिर हो जाते हो देखते हो, क्यों? क्योंकि रिवाज है। वैसे इसको भी देख लो, वैसे भी खट्टा मीठा रील देख जाते हो, दो घंटा बर्बाद कर जाते हो, क्या मिलता है इसमें? हो सकता है कुछ नया सीख जाओ। चलो तो ये एक लाइन में बिना हासिल वाला, बिना हासिल वाला को हम दो लाइन में करेंगे तब होगा, अगर एक लाइन में करेंगे तो हासिल आ जाएगा। दो लाइन में कैसे होगा? जैसे देखो पांच तिया पंद्रह, अब देखो पांच तिया पंद्रह, पंद्रह ऐसे लिखा जाता भैया, ठीक है। उसका जो पांच है यहां लिख दिया, ये जो वन बचा था ना, ये चचा इसके खोपड़ी चढ़ जाएंगे आके आगे वाले के, ठीक है। अब पांच दूना दस और ये एक मिलके हो जाएंगे ग्यारह, ठीक है। यहाँ जगह नहीं सकेतन, हम ध्यान करें, इनको थोड़ा नीचे खिसका दो, बाद में इनके काम लगेगा, ठीक है, क्लियर। अब इनको क्या करो ना, थोड़ा सा सिस्टम से लिख दो, अच्छा लगेगा, सुंदर लगेगा। पहला स्टेप। दूसरा स्टेप में क्या करेंगे, लास्ट वाली गिनती के नीचे क्रॉस करते हैं और फिर इससे गुणा करते हैं। वन थ्री जा थ्री, वन टू जा टू, ठीक है। अब इनको जोड़ते हैं साथी मेरे, पाँच के नीचे कुछ नहीं तो पाँच, तीन एक चार, एक एक दो, सॉरी दो एक तीन। देखो अभी एक थी गलती हो जाएगी छोटा सा ना, साफ कमेंट करेंगे, खूब दबा के कमेंट करेंगे, अरे सर गलत कर दिए आप तो, मतलब एक वीडियो में मैं पच्चीस क्वेश्चन सही करा रहा हूं, अगर एक ठीक गलत जोड़ दिया देखो भर भर गाली देंगे। चलो दस मिनट में आज पूरा नहीं होगा ये, क्लियर।
आगे बढ़ें, इसको भी बता देते हैं, ऐसे इसको भी कर लेंगे ना, पक्का ना, कमेंट करना नहीं आएगा तो। चलो इसको एक लाइन में बताऊं, हासिल वाला कैसे होता है। सेम चीजें हैं ना, सेम है। इसमें पंद्रह का पहाड़ा पढ़ेंगे, उसमें हम पाँच का और एक का पढ़े थे, तो पंद्रह का पढ़ेंगे, पंद्रह तिया पैंतालीस। अब पहाड़ा नहीं आता तो कमेंट करना, टेबल का ट्रिक का वीडियो दे दूंगा, चुटकी में याद हो जाएगा, ठीक है। तो फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में भैया दो परानी है, एक ये है, एक ये है, हाँ, और दोनों परानी देखो कोई साथ रहना नहीं चाहता है, कुछ दिन बाद मतलब बताऊंगा अभी, देखो आगे। तो इनको अकेले पांच को यहाँ लिखेंगे और जो फोर बचे हैं ना वो इनके खोपड़ी पे आ जाएंगे ऊपर वाले की चुरकी पे, ठीक। दो ठीक था ना वहां पे गुणा करने पे आया था। अब पंद्रह दूना तीस और तीस और चार जुड़ जाएगा चौंतीस। उत्तर वही आना चाहिए सेम जो यहाँ आया था, देखो आया ना, जो यहाँ आया था वही यहाँ आया, इसका मतलब सही है, ठीक है, कोई डाउट ना किसी को। इसी तरीके से हासिल के साथ करना भैया, भैया उधर तो दो लाइन इधर लिखा था बिना हासिल, अच्छा बिना हासिल ये था, दो लाइन ये था, वो एक लाइन वाला है, ठीक है। ऐसे इसको भी कर लेंगे आप। बारह का पहाड़ा आता है सबको, हम्म, अरे बारह अट्ठे नहीं आता है, ऐसे गुणा कर लो ना, आठ दूना सोलह छः हासिल एक आठ एक आठ एक नौ, तो बारह अट्ठे छियानबे का छः हासिल आया कितना, नौ, और बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस दो पचास सात सत्तावन, है ना कितना मजेदार भैया। तो यही सब कहानी थी आज के लिए, बस खत्म खिलाड़ी। अभी एक लाइन और बचा है फिलहाल, तीन अंक का दो अंक में गुणा करना, ये मैं बताऊंगा अगली क्लास में, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा आप लोग देखते नहीं हो, दुख की बात ये है। अगर पूरा वीडियो देखो तो मैं एक घंटा भी पढ़ा दूं, लेकिन मैं देखता हूं एवरेज व्यू जाता नहीं ढंग का। आप लोग इसे खूब दबा के शेयर करें। अगर कल 24 घंटे के अंदर आपने इसको सिर्फ 5000 व्यूज कर दिया, बस ओनली 5000, बहुत ज़्यादा लालच नहीं, तो मैं अगली क्लास 40 मिनट की लाऊंगा, ठीक है, देखते हैं। चलो thank you.